Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग बात करेंगे अपने 2013 के पेपर के बारे में, जिसमें nutrition part में क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे गए थे tgt में, वो हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं विद डिटेल, सो दैट आपको समझ आए कि क्वेश्चंस कैसे आते हैं और किस तरीके से पूछे जाते हैं और उनका क्या आंसर होता है। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के बारे में। तो सबसे पहले है, दालों में अंकुरण पोषणात्मक दृष्टि से महत्वपूर्ण है क्योंकि जो आपका स्प्राउटिंग की प्रोसेस होती है वो क्यों इम्पोर्टेंट होती है। यह पाचनशीलता में वृद्धि करता है, विटामिन सी को बढ़ाता है, लौह तत्व एवं जैव उपलब्धता को बढ़ाता है या उपयुक्त सभी। तो इसका सही क्या आंसर होगा वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। कुछ स्टूडेंट्स बहुत अच्छे तरीके से पार्टिसिपेट करते हैं, वो बहुत अच्छा लगता है और वो कमेंट्स करते हैं तो बहुत अच्छा फील होता है कि हाँ आप मेहनत कर रहे हैं और धीरे-धीरे चीज़ों को लर्न कर रहे हैं। क्योंकि एकदम से आप किसी भी एग्ज़ाम आएगा तो आप किसी भी चीज़ को रट नहीं लेंगे, एकदम से याद नहीं कर सकते। हमारी स्लो स्लो प्रोसेसिंग से हम अपने गोल को अचीव कर पाएंगे। तो I hope आपने अभी तक आंसर लिख दिया होगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उपयुक्त सभी। जब हम, हम फर्मेंटेशन को या फिर हमारी स्प्राउटिंग की प्रोसेस को इसलिए करते हैं क्योंकि इससे हमारी जो फूड है उसकी डाइजेस्टिबिलिटी इंक्रीज होती है, उसमें विटामिन सी भी इंक्रीज हो जाती है और आपके लौह तत्व की हुई जैव उपलब्धता भी बढ़ जाती है। इसी कारण दालों को पहले से गला दिया जाता है और उनमें जैसे ही अंकुर निकलता है उनको जब हम यूज़ करते हैं तो हमें इतने सारे बेनिफिट्स होने लगते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन टू के बारे में। हीमोग्लोबिन के निर्माण हेतु दोनों में से आवश्यक होता है, दोनों की आवश्यकता होती है, कौन सी दो चीजों की आवश्यकता होती है? लौह तत्व एवं जिंक, लौह तत्व एवं कैल्शियम, लौह तत्व एवं फोलिक अम्ल, लौह तत्व एवं एस्कॉर्बिक एसिड। तो इनमें से कौन सी चीजें हैं जो हमें आवश्यक होती हैं वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। देखिए जिंक की हमें आवश्यकता नहीं होती है, आयरन, आयरन तो हमें चाहिए ही चाहिए, सब में हमें आयरन की बात की है तो ये चाहिए। इसके साथ हमें जिंक, जिंक नहीं चाहिए हमें। कैल्शियम जो है वो आयरन हीमोग्लोबिन के साथ काम नहीं करता है। देखिए जब भी प्रेग्नेंट लेडी होती है तो उसको किसकी टैबलेट्स दी जाती हैं? Iron, folic acid, vitamin B twelve. तो यहाँ ऑप्शन में आपको क्या दिख रहा है, इसमें से आयरन दिख रहा है और साथ में फोलिक एसिड दिख रहा है, क्योंकि उनमें ब्लड की कमी ना हो, एनीमिया ना हो, इसलिए वो सारी दवाइयाँ दी जाती हैं। तो यहाँ हमारा option ascorbic acid, vitamin C तो हम देंगे नहीं, तो हमारा किस लिए क्या आंसर होगा? आंसर होगा सी। तो हमें हीमोग्लोबिन के निर्माण के लिए फॉलिक एसिड और आयरन की टैबलेट्स दी जाती हैं और यही आवश्यक होती हैं। फिर उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में, जिसमें है पैक्टिन पाया जाता है केले में, गेहूं में, अंडे में, अमरूद में। देखिए गेहूं में ग्लूटेन पाया जाता है, अंडे में केसीन पाया जाता है, केला जो होता है उसमें कार्बोहाइड्रेट रिच होता है।
और ये जो पैक्टिन है वो बेसिकली जेली बनाने के लिए काम आता है। तो आपका जो अमरूद है, अमरूद में आपका अच्छी मात्रा में, अच्छे सोर्स में आपका पके हुए फल में ये पैक्टिन मिलता है, जो कि अमरूद में बहुत अधिक मात्रा में विटामिन सी भी पाया जाता है, जो पाचन शक्ति को बढ़ाता है। अमरूद के सेवन से दांतों की बीमारी भी नहीं होती है और ये बहुत अच्छी जेली बनाने के लिए हेल्पफुल होता है, इसीलिए इसमें पैक्टिन अच्छी मात्रा में पाया जाता है, या कहें कि पैक्टिन अच्छी मात्रा में होने के कारण इससे जेली अच्छी बनती है। तो आपका सही आंसर होगा नंबर बी, यानी कि नंबर टू। फिर हम क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। वसा के पाचन के लिए कौन सा एंजाइम आवश्यक है? रेनिन, लाइपेज, एमाइलेज, पेप्सिन। ये हम प्रीवियस वीडियो में भी बात कर चुके हैं, तो आप इसका आंसर आ, मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे कि हमें किसकी ज़रूरत होती है। आप अपना आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे और मैं यहाँ बता देती हूँ कि लाइपेज की हमें ज़रूरत होती है फैट के पाचन के लिए। यहाँ मेरा एक क्वेश्चन छूट गया है जो यहाँ मैंने यहाँ मेंशन नहीं कर पाई हूँ। तो क्वेश्चन है हमारा ब्यूटा ब्यूटायरिक अम्ल जो है वो किसमें पाया जाता है? अंडे में, सरसों के तेल में, मक्खन में या फिर फलों में? अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखी होगी हमारी 2010 वाली, तो उसमें आपने देखा होगा कि जो मक्खन होता है उसमें किस तरीके की स्मेल आती है, एक खट्टी स्मेल जब आती है तो उसमें कौन सा एसिड होता है। जब हम मिलान सूची एक से सूची दो को मिलान कीजिए वो वाला क्वेश्चन कर रहे हैं तो वहां पर ऑप्शन में दिया हुआ था, तो वो था ब्यूटेरिक एसिड। तो ब्यूटेरिक एसिड जो है तो वहां आपने देखा था कि वो अंडे में पाया जाता है। सर, जो हमारा सरसों का तेल है उसमें नहीं होता, फलों में नहीं होता और मक्खन में नहीं होता। ब्यूटेरिक एसिड आपका एग में पाया जाता है, जिसके कारण उसका जो पीला वाला भाग है वो प्रोटीन युक्त होता है और इसके सेवन से जो मांसपेशियां हैं वो स्वस्थ होती हैं। सॉरी, मैं मक्खन बोल रही थी, मक्खन नहीं बल्कि एग में ब्यूटेरिक एसिड पाया जाता है, ये आपको याद रखना है। ये हमारी आंखों की रोशनी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद हम बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। यह हमारे सिरके में होता है, तो सिरके में क्या पाया जाता है आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। Citric acid, lactic acid, hydrochloric acid या एसिटिक एसिड, इनमें से क्या हमारे सिरके में पाया जाता है। देखिए सिट्रिक एसिड नहीं होता और लैक्टिक एसिड हमारा दूध में होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड नहीं होता, तो हमारा बचा क्या, हमारे सिरके में होता है एसिटिक एसिड, यानी कि ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है। एसिटिक एसिड एक कार्बनिक अम्ल होता है जिसके कारण सिरका खट्टा होता है। ये भी हम प्रीवियस वीडियो में एक में डिस्कस कर चुके हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इसकी ये विशेषता होती है कि कई टाइम तक बहुत लॉन्ग रन में खाने को खराब नहीं होने देता और सेवन की पाचनशीलता को भी बढ़ाता है। इसीलिए जब आप वेट लॉस जर्नी में जाते हैं तो आपको apple cider vinegar early morning एम्प्टी स्टमक यूज़ करने के लिए कहा जाता है, क्योंकि ये हमारे मेटाबॉलिक रेट को इंक्रीज करता है। सिरके का निर्माण गन्ने के कच्चे रस और गुड़ से किया जाता है। फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में। ताज़े फल तथा सब्जियाँ आहार में सम्मिलित किए जाते हैं, क्यों? क्योंकि शरीर निर्माण आहार के रूप में या फिर ऊर्जा देने के रूप में, सुरक्षात्मक आहार के रूप में, या इनमें से कोई नहीं। देखिए इनमें से कोई नहीं तो ऑप्शन होगा नहीं, क्योंकि जो हमारे ताज़े फल और सब्जियाँ हैं वो हमारी बॉडी में निर्मात्म, निर्मा, निर्माणात्मक कार्य तो करेंगे नहीं, क्योंकि ये काम प्रोटीन का होता है, ऊर्जा देने का काम आपका कार्बोहाइड्रेट का होता है। तो आपके जो ताज़े फल और सब्जियाँ हैं उनमें मिनरल्स और विटामिन होते हैं जो सुरक्षात्मक रूप से कार्य करते हैं। तो इसका सही आंसर होगा नंबर सी। फिर उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, में जो है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। भारतीय प्रौढ़ प्रौढ़ पुरुष की औसत दैनिक आवश्यकता प्रोटीन की कितनी होती है? देखिए यह है हमारा पुराना क्वेश्चन पेपर, तो इसमें जो रिक्वायरमेंट है वो अलग दी हुई है, लेकिन अभी क्योंकि हमारा आरडीए चेंज हो चुका है तो उसके अकॉर्डिंग हमारी रिक्वायरमेंट अलग है, बट स्टिल हम अभी बात करेंगे इस क्वेश्चन पेपर के अकॉर्डिंग। तो 1.5 ग्राम पर केजी बॉडी वेट के अकॉर्डिंग प्रौढ़ व्यक्ति को डेली आपकी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है। न्यू रिक्वायरमेंट क्या है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँगे और सही आंसर को मैं पिन कर दूँगी सो that आपको पता रहे, क्योंकि हमने आरडीए पढ़ चुके हैं, उसके अलग से हमने वीडियोस अपलोड की थी, बहुत अच्छे से समझा था, तो उसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर देंगे। फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट के बारे में। पर्नीशियस रक्ताल्पता यानी कि अनीमिया होता है किसकी कमी से? Folic acid, vitamin B twelve, iron या फिर विटामिन बी सिक्स की कमी से। बहुत इजी क्वेश्चन है, इसके बारे में हम प्रीवियस वीडियोस में भी पढ़ चुके हैं और हमने देखा था कि हमारा जो अनीमिया है वो किसके कारण होता है। देखिए अभी हमने थोड़ी देर पहले भी क्वेश्चन देखा कि अनीमिया से बचाने के लिए प्रेग्नेंट वुमेन को आयरन, फॉलिक एसिड और विटामिन बी ट्वेल्व की गोलियाँ दी जाती हैं। तो अनीमिया से क्या बचाएगा हमको? Vitamin B twelve. B twelve से रोकने के लिए पर्नीशियस जो रक्ताल्पता होती है उसके लिए विटामिन बी ट्वेल्व की ज़रूरत होती है। अगर ये ना हो तो आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है। फिर है क्वेश्चन नंबर नाइन, एक स्नैक जो देता है 12 ग्राम प्रोटीन एवं 3 ग्राम वसा, यह शरीर को कितनी कैलो, किलो कैलोरीज प्रदान करेगा? इसका सही आंसर क्या होगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँगे। देखिए ये बहुत इजी है इसमें, क्योंकि आपको पता है कि एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से हमें चार कैलोरी मिलती हैं, तो बारह ग्राम से कितनी मिलेंगी आप मुझे बताएँ? Forty eight, good. तो हमें 12 ग्राम कार्बोहाइड्रेट से हमें 48 आपकी कैलोरीज मिलेंगी। फिर उसके बाद है तीन ग्राम हमारे पास फैट है और एक ग्राम जो हमारा फैट होता है <coughs> एक ग्राम जो हमारा फैट होता है वो हमें नाइन कैलोरीज प्रोवाइड करता है। तो यानी कि हमारे यहाँ नाइन है, आ, हमारी जो नाइन कैलोरीज हैं नाइन इंटू थ्री हमें करना है, तो हमारा कितना हुआ ट्वेंटी सेवन। तो इसको अगर आप प्लस करेंगे तो आपका क्या आंसर आएगा सेवेंटी फाइव, यानी कि हमें सेवेंटी फाइव जो कैलोरीज है वो हमें इस ये पर्टिकुलर फूड से मिलेंगी। तो इस तरीके के कुछ कॉग्निटिव बेस्ड क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जा सकते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन की जगह पर कि एक ग्राम आपका कार्बोहाइड्रेट कितनी कैलोरीज देता है, या फिर एक ग्राम आपका प्रोटीन कितनी कैलोरीज देता है, या एक ग्राम फैट आपको कितनी कैलोरीज देता है। तो इसकी जगह पर आपको कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं जो कि प्रीवियस ईयर में भी पूछे गए हैं। फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में। सूची एक को सूची दो से मिलान कीजिए। तो इसमें आपसे वही पूछा गया है कि इसका सही आंसर क्या है। तो आपको बताना है कि आपके किस प्रोडक्ट में कौन सी चीज पाई जाती है। तो देखिए सबसे पहले हम गेहूं को देख लेते हैं, इसमें ग्लूटेन होता है। आपको जो आंसर पहले आता हो आप वो देखेंगे। आपके फिर उसके बाद दूध में आपका केसीन होता है, आपका अंडे में कोलेजन होता है, फिर हमारा मांस बचा इसमें एविडिन होता है। तो देख लेते हैं हमारा सही आंसर क्या आएगा। ए का है आपका फोर, ए का आपका फोर दिया हुआ है यहाँ पर, और उसके बाद बी का इन्होंने थ्री दिया हुआ है। तो यहाँ पे हमारा आंसर यहाँ मिसमैच हो रहा है। तो देखते हैं किसके सही आंसर क्या होगा। अब आप मुझे बताएंगे इसका करेक्ट आंसर कमेंट सेक्शन में, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए यहाँ हमने किया है मिसमैच, सो that आप अपना थोड़ा सा दिमाग को यूज करके और अपना सही आंसर मुझे बताएंगे। चलिए मैं ही आपको यहाँ बता देती हूँ, हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा आंसर बी, क्योंकि ए जो है ए यानी कि अंडा, उसमें होता है आपका एविडिन। फिर उसके बाद हम बात करते हैं बी दूध, दूध में आपका होता है केसीन। फिर उसके बाद हम सी बात करते हैं गेहूं के बारे में, जिसमें आपका होता है ग्लूटेन। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है फोर यानी कि मांस, जिसमें होता है कोलेजन। तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने ऑल दो क्लियरिफाई कर दिया है, बट थोड़ी सी चीज़ें यहाँ पर आपको समझनी होंगी। सिर्फ मेरे बोलने पर, मेरी चीज़ों पर ही फोकस ना करें, बल्कि आपने जो लर्न किया उन चीज़ों को भी ध्यान में रखते हुए अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करें। मैं कभी-कभी कहीं क्वेश्चन को रॉन्ग भी दे सकती हूँ, सो that आपका रिस्पॉन्स मुझे देखने को मिले कि आप चीज़ों को अपनी साइड से कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। चलिए अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन के बारे में कि इंसुलिन उपयोगी है। इंसुलिन किस चीज़ के लिए उपयोगी है? वजन बढ़ाने, रक्त शर्करा को कम करने, वजन कम करने या फिर रक्त शर्करा को बढ़ाने के लिए। ये भी हम प्रीवियस वीडियो में देख चुके हैं, तो आपको इसका आंसर ज़रूर आता होगा।
इसका मैं आंसर आपको डायरेक्टली बता देती हूँ कि हमारे ब्लड शुगर को कम करने का काम करता है। जब किसी को हाई डायबिटीज़ हो जाती है तो उसको इंसुलिन के इंजेक्शन्स दिए जाते हैं क्योंकि उसकी बॉडी में इंसुलिन का निर्माण नहीं हो रहा होता है, जिससे कि आपके ब्लड शुगर को कम किया जाता है। तो यहाँ सही आंसर होगा आंसर नंबर बी। फिर है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एटीपी किससे संबंधित है? माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जिका से, केंद्रक से या गुणसूत्र से? एटीपी होता है आपका एडिनो ट्राइफॉस्फेट, जो कि हमें ऊर्जा देने का काम करता है और ये हमारा किससे संबंधित होता है? आई होप आपने आंसर कमेंट सेक्शन में लिख दिया होगा। तो इसका सही आंसर है एक माइटोकॉन्ड्रिया से संबंधित होता है। फिर होता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका थर्टीन, पाँच ग्राम प्रोटीन देगी। एक पाँच ग्राम प्रोटीन कितनी कैलोरीज देगी? इसका सही आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, क्योंकि ये आपको पता है कि एक ग्राम जो प्रोटीन है वो 4.2 किलो कैलोरीज प्रोवाइड करती है। तो इसका सही आंसर क्या होगा वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि हमारी एक ग्राम प्रोटीन कितनी कैलोरीज देती है। फिर उसके बाद है हमारा क्वेश्चन नंबर 14, जिसमें आपसे पूछा गया है कि आ लाकार्टे मेन्यू, मैंने कि ये लिखा हिंदी में कुछ अलग है, एलाकार्टा जो मेन्यू होता है उसमें वो किस टाइप का मेन्यू है? निश्चित मेन्यू, निय, चयनित मेन्यू या फिर संयुग्म मेन्यू या फिर चक्रीय मेन्यू। आपने डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेन्यूज पढ़े होंगे जब आपने केटरिंग वाला सब्जेक्ट पढ़ा होगा अपने मास्टर्स में या फिर आपने बैचलर्स में, तब वहाँ पर हमें ये मेन्यूज पढ़ाए जाते हैं। तो आपको बताना है कि एलाकार्टा मेन्यू किस टाइप का मेन्यू है। तो मैं बताती हूँ आपको, ये है आपका चयनित मेन्यू। आ, किसी कार्य को करने से पहले जब हम कोई योजना बनाते हैं तब उसके कार्य फलीभूत होगा, मतलब ये योजना बनाने से पहले, बढ़ने से पहले जो हम एक मेन्यू बना लेते हैं वो हमारा एलाकार्टा मेन्यू होता है। फिर उसके बाद हम बात कर, इस अगर आपको मेन्यूज पढ़ने हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, मैं वहां पर आपको ये मेन्यूज पढ़ा दूंगी। फिर है नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 15 के इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है जैविक मूल्य गुणवत्ता का मापन करने के लिए प्रयोग किया जाता है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट या फिर विटामिन। इनमें से क्या चीज़ें आपकी बायोलॉजिकल वैल्यू की क्वालिटी को चेक करने के लिए यूज़ की जाती हैं। देखिए इसके लिए हमें यूज़ करना होता है प्रोटीन। प्रोटीन के द्वारा ही हम बायोलॉजिकल वैल्यूज़ को असेस कर पाते हैं। प्रोटीन शरीर का लगभग 14 से 15 परसेंट आपका भाग बनाता है। इसके संयोजन में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ये सारी चीज़ें लगभग 16 परसेंट नाइट्रोजन के साथ मिलकर हमारे बॉडी का 14 टू 17 परसेंट बनाती हैं। इसमें आपका सल्फर होता है, फॉस्फोरस, आयोडीन, आयरन, ये सारी ही चीज़ें पाई जाती हैं। कुछ एंजाइम्स होते हैं, हार्मोन्स होते हैं जैसे इंसुलिन, थायरॉक्सिन, एंटीबॉडीज़, ये सारी चीज़ें प्रोटीन्स में पाई जाती हैं। इसीलिए ये हमारे बायोलॉजिकल वैल्यूज़ को मापने के लिए हेल्पफुल होता है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 के बारे में।
निम्नलिखित भोज्य पदार्थों में से किसमें कोलेस्ट्रॉल है? किसमें कोलेस्ट्रॉल होता है? हरी पत्तेदार सब्जियों में नहीं होता। फिर उसके बाद हमारे पास ऑप्शन में है, ऑप्शन में हमारा है चावल, चावल में कोलेस्ट्रॉल नहीं होता। फिर उसके बाद है हमारा मूंगफली, मूंगफली में भी नहीं होता, बल्कि अंडे में हमारा कोलेस्ट्रॉल होता है। कोलेस्ट्रॉल या फिर हम इसे हिंदी में पित्त सांद्रण मोम जैसा एक पदार्थ होता है, ये कहते हैं ये यकृत, यकृत से उत्पन्न होता है। कोलेस्ट्रॉल कोशिका झिल्ली का एक महत्वपूर्ण भाग होता है। इसमें क्या होता है कि विटामिन डी हार्मोन और पित्त का निर्माण करता है कोलेस्ट्रॉल बॉडी में, जो कि शरीर के अंदर पाए जाने वाले वसा के पाचन में मदद करता है। अंडा, मांस, मछली, डेयरी उत्पाद, इन सभी चीज़ों में से अच्छा सोर्स होता है कोलेस्ट्रॉल का। और अनाज, फल, सब्जियों में इनमें कोलेस्ट्रॉल नहीं पाया जाता है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के बारे में। एक हल्का कार्य करने वाली स्त्री के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है, तो उसके लिए कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होगी? आरडीए चेंज हो गया है तो एट करंट क्या होगी वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और उस टाइम पर जब हमारा प्रीवियस जो था उसमें आवश्यकता थी 1875 किलो कैलोरीज की। फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन 18 के बारे में, ट्रिप्टोफन क्या है? तो ट्रिप्टोफन असेंशियल फैटी एसिड है और या फिर अनावश्यक वसीय अम्ल है, आवश्यक अमीनो अम्ल है या फिर अनावश्यक अमीनो अम्ल है। तो हमारा क्या होता है ट्रिप्टोफन? ट्रिप्टोफन जो है वो असेंशियल अमीनो एसिड होता है। ये साधारणतः 22 प्रकार के अमीनो एसिड होते हैं जो कि भोजन और हमारे शरीर में पाए जाते हैं। 10 अमीनो एसिड जो हैं वो हमारी वृद्धि के लिए यूजफुल होते हैं, जिसमें से ट्रिप्टोफन काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। और इसी के थ्रू हमारी बॉडी के बॉडी में जो निर्माणकारी तत्व है वो काम करते हैं। फिर है हमारा क्वेश्चन नंबर 18, खमीरीकरण बढ़ता बढ़ाती है पाचनशीलता को, विटामिन ए को, कैल्शियम को या फिर कुल प्रोटीन को। देखिए मैंने पहले भी बताया था आपको जो खमीरीकरण की प्रोसेस है और जो अंकुरण की प्रोसेस है वो आपकी पाचनशीलता को बढ़ाती है, साथ में विटामिन सी को बढ़ाती है। तो यहाँ विटामिन सी ऑप्शन में है नहीं, तो आप पाचनशीलता का ऑप्शन चूज करेंगे। फिर है आपका क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में से किस पाक विधि द्वारा विटामिन ए कैरोटीन की अधिकतम मात्रा नष्ट होती है? दाब दाब द्वारा पकाने से, ब्लीचिंग से, तलने विधि से या इनमें से कोई नहीं। तो विटामिन ए कैरोटीन किससे सबसे ज़्यादा आपकी डैमेज हो जाती है या फिर ख़त्म हो जाती है, इसका आप सही आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। देखिए दाब द्वारा नहीं होती है, ब्ली, ब्लीचिंग द्वारा नहीं होती है, बल्कि हमारे तलने की विधि से विटामिन ए जल्दी ख़त्म हो जाती है क्योंकि उस हीट से वो डिस्ट्रॉय होने लगती है। फिर है हमारा क्वेश्चन 21, गेहूं के अंकुर का तेल उत्तम होता है विटामिन ए के लिए, डी के लिए, ई के लिए या फिर के के लिए। किसके लिए हमारे गेहूं का जो अंकुर है उसका तेल यूजफुल होता है?
इसका आंसर सही है विटामिन ई के लिए। जो विटामिन ई है उसके, उसका अच्छा सोर्स है हमारे गेहूं के अंकुर का जो तेल है। इसमें विटामिन ई जो है वो जननिक एपिथेलियन की वृद्धि और पेशियों की क्रियाशीलता में सहायक होता है। इसकी कमी से स्त्री पुरुष में बाध्यता उत्पन्न हो सकती है, पुरुष के शुक्राणु और शुक्रजन नलिकाएं प्रभावित हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 22, जिसमें पूछा गया है आहार नियोजन महत्वपूर्ण है, मतलब हमारा जो मील प्लानिंग है वो क्यों इम्पोर्टेंट है। आहार की पोषणात्मक पर्याप्तता के लिए, बजट नियोजन के लिए, समय के उपयोग के उपयोग के लिए और ऊर्जा बचाने के लिए। किस लिए हम मील प्लानिंग करते हैं? देखिए, ऊर्जा बचाने के लिए हम मील प्लानिंग नहीं करते, क्योंकि हम जब मील प्लानिंग करते हैं तो उसमें हम सिक्स डाइट्स को इंक्लूड करते हैं। मतलब हम लोग अर्ली मॉर्निंग आप, आपकी ड्रिंक लेंगे, उसके बाद में आप ब्रेकफास्ट लेंगे, ब्रेकफास्ट के बाद में आप मिड मॉर्निंग लेंगे, फिर उसके बाद में आप ब्रंच लेंगे, फिर लंच लेंगे, फिर इवनिंग स्नैक्स लेंगे, फिर आप डिनर लेंगे। तो इस तरीके से आपकी छः से सात मील्स इसमें इंक्लूड होती हैं। तो ऊर्जा तो बचती नहीं है, क्योंकि हम जनरली तीन मील्स को कंज्यूम करते हैं और जब हम अकॉर्डिंग टू मील प्लानिंग चलते हैं तब हमको सिक्स टू सेवन मील्स को फॉलो करना पड़ता है। उसके बाद है समय का उपयोग। इसमें समय का भी उपयोग यूज नहीं किया जाता, क्योंकि हम यहाँ पर टाइम मैनेजमेंट नहीं कर रहे हैं बल्कि डाइट प्लान को बना रहे हैं। फिर उसके बाद है बजट नियोजन, क्योंकि हम यहाँ पर होम मैनेजमेंट का काम ना करके आहार नियोजन में हम अपने भोजन की गुणवत्ता को बढ़ा रहे हैं और अपने हेल्थ को कंसीडर कर रहे हैं। तो वहां पर हम क्या कर रहे हैं, आहार की पोषणात्मक पर्याप्तता को अपने लिए निर्धारित करते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बाकी सारे आंसर्स गलत होंगे और ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन 23 के बारे में कि ग्लाइकोजन संग्रहित होता है। ग्लाइकोजन कहाँ पर जाकर सेव होता है? जब हमारी बॉडी में ग्लूकोज एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा होता है तब वो ग्लाइकोजन के फॉर्म में हमारी बॉडी में स्टोर हो जाता है। तो वो कहाँ स्टोर होता है? वसीय ऊतकों में, मांसपेशियों में, यकृत में या फिर वृक्क में। तो आपको इसका सही ऑप्शन मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है, क्योंकि हम लोग इसको अपने प्रीवियस कंटेंट वाली वीडियो में पढ़ चुके हैं कि हमारे ग्लाइकोजन कहाँ जाकर स्टोर होता है। आप कमेंट सेक्शन में मुझे इसका आंसर बताएंगे। तो मैं आपको आपको सही आंसर बता देती हूँ कि इसका सही आंसर है यकृत में जाके हमारा जो एक्स्ट्रा ग्लाइकोजन है वो संग्रहित हो जाता है। जब व्यक्ति आवश्यकता से अधिक मात्रा में मीठे पदार्थ का सेवन करता है तो उसमें जो ग्लूकोज होता है, जो आपकी शुगर होती है, ग्लाइ शर्करा होती है, शर्करा पदार्थ ग्लाइकोजन के रूप में यकृत में जाकर जमा होता है। जैसे ही शरीर में ग्लूकोज की कमी होने लगती है तो ग्लाइकोजन ग्लूकोज की आपूर्ति करना शुरू कर देता है। मतलब ये एक तरीके से स्टोर होने लगता है, एक फ्यूल की तरह स्टोर होता है, जब जरूरत होती है तो हम इसे यूटिलाइज कर सकते हैं। Next is question number twenty four, जिसमें पूछा गया है निम्नलिखित कारकों में से कौन व्यक्ति की आधारीय चयापचय दर यानी कि बीएमआर को प्रभावित नहीं करता है। आयु, शारीरिक क्रिया, थायराइड ग्रंथि की क्रियाशीलता और आपकी ऊंचाई है जिसे हम लंबाई भी कहते हैं। तो इनमें से कौन सा फैक्टर है जो कि आपके बीएमआर को इफेक्ट नहीं करता है। देखिए, आप जब डाइट प्लान बनाते हैं तब उसमें आप बीएमआर को चेक करते हैं कि आपका बीएमआर कितना होना चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग आपकी आ, आपका जो डाइट प्लान है वो फॉलो किया जाता है। तो इसमें आपकी क्या क्या चीज़ें फॉलो होती हैं, आपकी एज फॉलो होती है, आपकी फिजिकल एक्टिविटी फॉलो होती है, थायराइड ग्रंथि की क्रियाशीलता को भी इसमें ध्यान में रखा जाता है। जबकि आपका जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है वो आपकी लंबाई होती है, जो कि आपकी ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं होती है, क्योंकि ऊंचाई या व्यक्ति की जो लंबाई होती है वो आधारित चयापचयी दर यानी कि बीएमआर को प्रभावित नहीं करती है। बढ़ती उम्र के साथ में व्यक्ति की चपा चयापचय की शक्ति कम होने लगती है। योग आदि विधियों से इसे कुछ समय तक बढ़ाया जा सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा टाइम के लिए सस्टेनेबल नहीं होता है। तो आपका सही आंसर क्या होगा, आंसर नंबर डी, यानी कि डी जो हाइट है आपकी उससे बीएमआर को प्रभावित नहीं कर सकते हैं। फिर है आपका क्वेश्चन नंबर 25, ये क्वेश्चन नंबर 25 जिसमें आपका पूछा है कोलेस्ट्रियम बोट्यू बोट्यूलिज्म के कारण भोजन विषाक्तता संचारित होती है। ऑप्शन वन है निम्न में से निम्न से मध्यम अम्लीय भोज्य पदार्थों के उत्पादित विषाक्त पदार्थों द्वारा विशेष डिब्बाबंद भोज्य पदार्थ में, अधपके मांस के द्वारा उत्पादित विषाक्त पदार्थ, दुग्ध दुग्ध पदार्थों द्वारा उत्पादित विषाक्त पदार्थ या उपयुक्त सभी। देखिए ये वाला जो पॉइंट है हम लोगों ने अपने प्रीवियस वीडियोस में नहीं पढ़ा है, इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया था। तो अगर आप मुझे कमेंट सेक्शन में कहेंगे तो मैं इसके इसको थोड़ा सा आपको डिस्क्राइब कर दूंगी किसी भी वीडियो के एंड में, सो that आपको ये टर्म समझ में आ जाए और ये चीज़ क्या होती है इसके बारे में भी आपको पता लग जाए। अगर आपको पता है तो that is well and good, तो हम इस पर अपना टाइम यूटिलाइज नहीं करेंगे। तो अगर नहीं पता है तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर वन, यानी कि निम्न से निम्न से मध्यम अम्लीय भोज्य पदार्थ में उत्पादित विषाक्त पदार्थों द्वारा विशेषतः डिब्बाबंद भोज्य पदार्थों में, यानी कि ये जो पर्टिकुलर आपका फूड एलर्जी है या फिर कहें विषाक्तता है, भोजन विषाक्तता, वो कोलेस्ट्रीडियम बोट्यूलिज्म के का, के कारण होती है।
ये जो ये विषाक्तता वाले शुक, शुक्राणुओं में चार वर्गों में इनको विभाजित किया जाता है। फिर है नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स जिसमें पूछा गया है कार्बोहाइड्रेट का प्रत्येक ग्राम देता है। वन ग्राम ऑफ़ कार्बोहाइड्रेट हमें कितनी कैलोरीज देता है? Four calories, seven calories, five calories या नाइन कैलोरीज? इसका आंसर आपको पता है, हम अभी कुछ आ, कुछ क्वेश्चंस पहले ही इस बारे में डिस्कस किए थे कि आपको जब आपसे पूछा गया था कितने पर्टिकुलर उसने फैट लिया है, इतना कार्बोहाइड्रेट लिया है, तो टोटल एनर्जी उसने कितनी कंज्यूम कर ली है, तो हमने वहाँ बताया था आपको कि कार्बोहाइड्रेट एक ग्राम कितनी कैलोरीज देता है। तो आपको इसका सही आंसर पता है और आप ये कमेंट सेक्शन में मुझे बताएँगे। अगर आपको आंसर नहीं पता है तो आप मुझे वहाँ बताएँगे, मैं आपको वहाँ क्लैरिफाई करूँगी कि एक ग्राम प्रोटीन में, एक ग्राम फैट में और एक ग्राम जो कार्बोहाइड्रेट है उसमें कितनी कैलोरीज मिलती हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, विटामिन के का मुख्य कार्य कार्य है रक्त में स्कंदन में, एंटीऑक्सीडेंट के रूप में, कोलेजन के विश्लेषण में या फिर दृष्टि को बनाए रखने के लिए। आपको बताना है विटामिन के का काम, विटामिन के क्या काम करता है। ये विटामिन के जो है वो कोएगुलेशन का काम करता है, जिससे कि हमारे बॉडी में जब चोट लग जाती है तो रक्त का थक्का जमाने का काम विटामिन के करता है। के और कोएगुलेशन एक तरीके से सिमिलर सा साउंड करता है, तो ये आपको याद रखने में बहुत इजी रहेगा। तो दृष्टि के लिए आपको विटामिन ए चाहिए, कोलेजन के संश्लेषण में काम नहीं करता, एंटीऑक्सीडेंट के रूप में काम नहीं करता, ये रक्त के स्कंदन में काम करता है। फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 28 के बारे में, जिसमें पूछा गया है केक बनाने की क्रिया, आटे को दो या तीन बार छाना जाता है उपस्थित रेशों को हटाने के लिए, आटे का स्वच्छ का स्वच्छता सुनिश्चित करने के लिए, भली भांति वायु के प्रवेश के लिए, इनमें से कोई नहीं। देखिए, अगर आपने कभी केक बनाया होगा ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन, बहुत लोगों ने घर में ही बर्थडे सेलिब्रेट किए और अपने खुद से ही चीज़ों को बनाना स्टार्ट किया और सीखा, तो आपने वहाँ देखा होगा कि आपने भी केक के लिए जो आपका मटेरियल था, जैसे कि मैदा है या आटा है या फिर आप जो भी चीज़ से बना रहे हैं, उसको जब आपको बार बार आपने उसको छाना, छानने से क्या होता है, इससे आपकी जो एयर है वो आपके आटे के अंदर में आराम से मिक्स हो जाती है और एयर में ऑक्सीजन होती है और ऑक्सीजन जो है वो आपके जो आ, आ, आपके बैक्टीरिया होता है जिसको डेवलप हमें करना है, जिसके जिसके कारण फर्मेंट होगा आपका आटा और फूलेगा। केक फुलाने के लिए जो हमें चाहिए होता है तो उसका उसके लिए एयर का उसमें जाना बहुत ज़रूरी होता है, इसीलिए आटे को दो से तीन बार छाना जाता है। जैसे इसी तरीके से जब आप इडली का बैटर बनाते हैं या फिर डोसे का बैटर बनाते हैं तो उसमें क्या करते हैं, आप उसको ग्राइंड करने के बाद में उसको हाथ से फेंटते हैं। हाथ से फेंटने से क्या होता है कि आपकी जो हाथ से जो हीट है, आपकी बॉडी की जो हीट है वो ट्रांसफ़र होती है बैटर में और उससे उसमें जो आपके बैक्टीरियाज होते हैं उनका मल्टीप्लिकेशन शुरू हो जाता है और उसके कारण आपका फर्मेंटेशन जल्दी होता है और अच्छा होता है। अगर उसी को आप अगर चमचे से फेंटते हैं तो उसमें उतना अच्छा फर्मेंटेशन नहीं होता है क्योंकि वो हीट ट्रांसमिट नहीं होती है और आपके बैटर में गर्मी सी, गर्मी नहीं आती है, जिसके कारण वो उसका जो फर्मेंटेशन है वो बेटर नहीं होता। In the same way cake बनाने के लिए भी उसको दो से तीन बार छाना जाता है, जिससे कि वायु उसके अंदर प्रवेश कर जाए और आपका जो केक है वो फ्लफी और आपका फूला हुआ बने। फिर उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन के बारे में। मानव दूध निम्न स्रोत है। मानव दूध किस चीज का स्रोत है? लोह तत्व का, प्रोटीन का, विटामिन के का, विटामिन बी ट्वेल्व का। तो सही आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँगे कि मानव दूध किसका स्रोत है। देखिए, जो मानव दूध है, मानव दूध है वो लोह तत्व का यानी कि आयरन का बहुत अच्छा सोर्स होता है। दूध हालाँकि प्रोटीन का भी अच्छा सोर्स होता है, लेकिन मानव दूध में आपको लौह तत्व ज्यादा देखने को मिलते हैं, इसीलिए सामान्य रूप का से जो दूध होता है उसमें विटामिन सी और लौह तत्व की न्यूनता होती है। क्योंकि दूध एक जटिल रासायनिक पदार्थ है जिसमें आप वस्त्र पायस के रूप में केसीन, कैल्शियम और सिनेट के रूप में ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं और इसमें मिल्क में एक शर्करा भी होती है जिसे हम एल्ब्यूमिन कहते हैं। एल्ब्यूमिन होते हैं और निश्चित आंगिक क्षार घुले हुए रहते हैं, जिसके कारण ये ना तो मानव दूध को गर्म किया जाता है और ना ही वो किसी और चीज़ के एक्सपोजर में आता है, इसीलिए उसके जो लौह तत्व हैं वो उसमें विद्यमान रहते हैं और वो न्यूट्रिएंट्स वो बने रहते हैं, इसीलिए मानव दूध में लौह तत्व की अधिकता होती है। फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी के बारे में, जिसमें पूछा गया है अस्थि मृदुता खनिज की हीनता से होती है, मतलब जो आपकी बोन सॉफ्ट हो जाती हैं, बोन सॉफ्टनिंग की प्रोसेस किस मिनरल की कमी के कारण होती है? आयोडीन, कैल्शियम, लोह तत्व, उपयुक्त सभी, यानी कि या तो ये सारे ही ऑप्शन या फिर आपका आयोडीन की कमी से या फिर लौह तत्व की कमी से। देखिए, आयोडीन की कमी से आपको घेंघा रोग होता है, आपको और आपके लोह तत्व की कमी से आपको एनीमिया हो जाता है। तो आपका जो कैल्शियम है, कैल्शियम आपके बोन्स से रिलेटेड होता है और यहाँ पर बात भी बोन्स की ही की गई है और उपयुक्त से भी आपका ऑप्शन सही होगा नहीं, क्योंकि ये दोनों तो आपके ऑप्शन है नहीं, तो सही आंसर हुआ आपका ऑप्शन नंबर सी। थर्टीएथ का है आपका सी क्वेश्चन। फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन के बारे में कि टमाटर का लाल रंग होता है लाइकोपिन के कारण, एंथ्रोजेन, एंथ्रोजेंथीन के कारण, एंथोसाइनिन के कारण या कैरो, कैरोटोनाइड्स के कारण, किन के कारण टमाटर का लाल रंग होता है? देखिए, जो आपकी गाजर का कलर है वो कैरोटोनाइड्स के कारण होता है, तो ये आपका ऑप्शन रॉन्ग आंसर है यहाँ पर, ये आपका ऑप्शन होगा नहीं। फिर उसके बाद अगर हम बात करें लाइकोपिन जो है वो एक चमकदार लाल रंग प्रदान करता है, तो टमाटर का हमारा ये कलर हो सकता है। फिर उसके बाद अब बाकी जो अन्य सब्जियां होती हैं उनमें अलग-अलग तरीके के रंग पाए जाते हैं। ये भी हम किसी दिन डिस्कस कर लेंगे कि किस फल सब्जी में किस तरीके का रंग पाया जाता है, जिसके कारण पर्टिकुलर कलर आपको उसमें देखने को मिलता है। तो वहां आपको पता चल जाएगा, आप इससे रिलेटेड और भी कोई क्वेश्चन आएंगे तो आप उसको सॉल्व कर पाएंगे। फिलहाल आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर वन। फिर है हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू के बारे में। डैश आवश्यक है कैल्शियम व फास्फोरस के उपयोग एवं धारण के लिए। इनमें से कौन सा विटामिन इंपॉर्टेंट होता है कैल्शियम और फास्फोरस के एब्जॉर्प्शन के लिए और उसको यूटिलाइज करने के लिए? विटामिन ए, डी, सी या के। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आ, इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, इसके एब्जॉर्प्शन के बारे में हमने प्रीवियस वीडियोस में भी बात की है कि इनमें क्या सही आंसर होगा। देखिए कैल्शियम और फास्फोरस किसके लिए जरूरी होते हैं? ये बोन्स के लिए जरूरी होते हैं। विटामिन ए जो है वो आपकी आईज के लिए जरूरी है, विटामिन सी से स्कर्वी रोग के लिए जरूरी है, विटामिन के आपके ब्लड कोगुलेशन के लिए जरूरी है, विटामिन डी जो है वो आपकी बोन्स के लिए जरूरी होता है। तो कैल्शियम और फास्फोरस किससे कनेक्टेड है? बोन से। तो फिर ये आपका सही आंसर होगा, आंसर नंबर सी। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन, जब क्वेश्चन का आंसर आपको ना पता हो तो आप एलिमिनेट करके भी ऑप्शंस को तब अपना आंसर सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ हमने अपना कंप्लीट कर लिया है 2013 में पूछे गए क्वेश्चंस। इनमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे क्वेश्चन कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पर भी मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, आ, या फिर आप मेरे फेसबुक पेज पर मुझसे पूछ सकते हैं। वहां पर मैं एज सुन एज पॉसिबल आपको आंसर देने की कोशिश करूंगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें अपने ग्रुप में, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने home science का जो भी आपका ग्रुप है, nutrition का जो भी ग्रुप है, सो दैट आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इनकी इसकी नॉलेज हो। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my video and have a good day. Bye bye.